हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस के बारे में। ये जो आ, अपना जो सिलेबस है, ठीक है, वो आता है सेवन सेम में, ठीक है। तो ये एनालिसिस में आता है ये सब्जेक्ट आपका, ठीक है। तो उसमें हम ए वन बाय वन सारे यूनिट कवर करेंगे। तो आज हम बात करेंगे यूनिट नंबर वन, जिसका नाम है यूवी spectroscopy, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे कि उसकी डेफिनेशन क्या होती है, उसके बाद उसके Principle और आगे के टॉपिक भी कवर करेंगे। तो पहले हम देखते हैं कि यूवी spectroscopy किसे बोलते हैं। तो पहला वर्ड है हमारा यूवी। यूवी मतलब अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन, ये क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का एक फॉर्म है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशन रहता है वो अलग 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 रहता है रेंज का, उसमें अलग अलग रेंज अलग अलग स्पेक्ट्रोस्कोपी उस पर वर्क करती है, ठीक है। तो ये जो हमारा अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन है वो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का फॉर्म है, ठीक है। और दूसरा है हमारा स्पेक्ट्रोस्कोपी। यूवी हमको पता चल चुका है कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है, ठीक है। और स्पेक्ट्रोस्कोपी मतलब क्या है कि जो interaction between light and matter, मतलब ये जो यूवी लाइट है और आपका जो सैंपल है उसके बीच में जो इंटरेक्शन होगा उसे, उस स्टडी को हम क्या बोलेंगे, स्पेक्ट्रोस्कोपी, ठीक है। जब कोई कंपाउंड लाइट एब्जॉर्ब करता है, मतलब कि आपका मैटर, मतलब कि आपका सैंपल जब लाइट एब्जॉर्ब करता है तो उसमें क्या होता है, एक्साइटेशन होता है एंड डी एक्साइटेशन होता है और एक स्पेक्ट्रम प्रोड्यूस होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से आपको आपके इंस्ट्रूमेंट में एक स्पेक्ट्रम मिलेगा, ठीक है। तो इस स्टडी को हम क्या बोलेंगे, स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन को यूज़ करके हम किसी सैंपल का अगर एनालिसिस कर रहे हैं तो हम उसको बोलेंगे यूवी spectroscopy, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपको दिख रहा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का एक चार्ट मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। ये आपको सिर्फ समझाने के लिए यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग रेंज की अलग अलग लाइट रहती है, ठीक है। जैसे कि हमारी यूवी की लाइट है 200 से 400 नैनोमीटर, विजिबल की हमारी लाइट है 400 से 800 नैनोमीटर। अगर हमको यूवी का अगर प्रैक्टिकल करना है, एनालिसिस करना है, सिर्फ यूवी करना है तो हम 200 और 400 के बीच में हमारा सैंपल का एनालिसिस करेंगे, ठीक है। और विजिबल का करना है तो ये रेंज यूज़ करेंगे। लेकिन अगर हमें यूवी विजिबल एनालिसिस करनी है, स्पेक्ट्रोस्कोपी करनी है, तो हम इस रेंज में किसी भी कंपाउंड का एनालिसिस कर सकते हैं, ठीक है। तो अलग अलग रेंज रहती है, तो हमको जब भी एग्जाम में पूछा जाए तो पहले हमको उसकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए, उसके बाद उसकी रेंज भी हमको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का चार्ट है जिसमें हमारी यूवी की रेंज, विजिबल की रेंज, ठीक है, क्या होती है इस दिखाने के लिए यहाँ पे आपको शो किया गया है, ठीक है। तो ये हमारी डेफिनेशन हो चुकी है। अब हम बात करते हैं उसके Principle के बारे में, ठीक है। तो यूवी का जो Principle है वो किस बे, किस पे बेस है, पहले हम उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। तो यूवी का जो Principle है, एक तो पहले मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो बी एल लैम्बर्ट्स लॉ पे डिपेंड है, ठीक है, बी एच लैम्बर्ट लॉ हम आगे स्टडी करेंगे। दूसरा क्या है कि जब कोई सैंपल यूवी लाइट एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, एक्साइटेशन डी एक्साइटेशन होता है और उसके बाद वो एक स्पेक्ट्रम प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो जब भी कोई कंपाउंड, सैंपल, मैटर, आप कुछ भी बोल सकते हो, अगर जब वो लाइट एब्जॉर्ब करता है यूवी और विजिबल तो ये स्पेक्ट्रा प्रोड्यूस करता है। तो इस पर भी अपना जो यूवी का Principle है वो डिपेंड है, यूवी विजिबल spectroscopy का Principle उस पर डिपेंड है, ठीक है। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि यूवी का Principle किस पे बेस्ड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, कि जब भी हमारा मैटर मतलब सैंपल यू, यूवी, एक तो एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन जो वर्ड है, ठीक है, उसी पे अपना Principle डिपेंड है, मतलब absorption of UV light by sample and producing spectra. इस पे अपना आगे जैसे कि हमने यहाँ पे देखा, आपको यहाँ इन्फॉर्म करना रहेगा, ये देखिए यहाँ पे लिखा है एब्जॉर्प्शन ऑफ यूवी लाइट, ठीक है। तो इस पे यूवी का मेन तो Principle डिपेंड है कि जब भी हमारा सैंपल यूवी या विजिबल लाइट एब्जॉर्ब करेगा तो स्पेक्ट्रा प्रोड्यूस करेगा, इस चीज़ पे Principle डिपेंड रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने यही लिखा है कि जब कोई सैंपल या तो मैटर यूवी लाइट एब्जॉर्ब करता है तो उसमें एक्साइटेशन होता है, ठीक है। तो वो क्या करता है, एक्साइटेशन में क्या होता है कि वो क्या करते हैं, ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में चले जाते हैं, ठीक है। जहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ मान लो कि यहाँ पे आपका सैंपल के मॉलिक्यूल यहाँ है, कब यहाँ है, जब यूवी लाइट नहीं दिया गया तब। जब यूवी लाइट आता है तो यहाँ से वो कहाँ जाते हैं, ट्रैवल करते हैं, एक्साइटेड स्टेट में जंप करते हैं, ठीक है। तो जब भी सैंपल यूवी लाइट एब्जॉर्ब करता है तो ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक्साइटेशन हो रहा है। तो ठीक है, जो अमाउंट में अपना रेडिएशन मतलब अपना लाइट एब्जॉर्ब होगा तो वो एक फॉर्म में आएगा एज अ स्पेक्ट्रम, ठीक है। जब यूवी लाइट सैंपल एब्जॉर्ब करेगा तो उसमें एक्साइटेशन होगा और आपको एक स्पेक्ट्रम मिलेगा, ठीक है। उसको हम मेज़र करेंगे एज अ एब्जॉर्बेंस, ठीक है। यहाँ पे यही सब कुछ लिखा है मैंने। और एब्जॉर्ब, एब्जॉर्बेंस जो होगा कंपाउंड में वो किस पे डिपेंड करेगा कि कितने नंबर में, अ, ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में अपने मॉलिक्यूल गए, इलेक्ट्रॉन्स गए, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का ही यहाँ पे एक्साइटेशन होता है। तो और जो स्पेक्ट्रम अराइज होगा, ठीक है, वो कहाँ से होगा, electronic transition से। electronic transition मतलब यहाँ पे मॉलिक्यूल जो ग्राउंड स्टेट से लेवल और एक्साइटेड स्टेट में जाते हैं, मतलब कि यहाँ लोअर स्टेट में से वो हायर लेवल में जाते हैं, ठीक है। तो ये उसका Principle है, ठीक है, कि जब भी अपना कोई सैंपल यूवी लाइट एब्जॉर्ब करता है तो उसमें एक्साइटेशन होता है, वो जंप करके ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाते हैं और एक स्पेक्ट्रम देते हैं और उस स्पेक्ट्रम को एज अ एब्जॉर्बेंस मेजर करते हैं। और जो एब्जॉर्बेंस रहता है वो किस पे डिपेंड करता है कि कितने इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में गए, ठीक है, मतलब कि जो स्पेक्ट्रम हमारा बनेगा वो इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन से बनेगा, मतलब हायर जो अपने इलेक्ट्रॉन होते हैं वो क्या करते हैं, लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट में जाते हैं, ठीक है, उसी के बेस पे आप, आपको एक स्पेक्ट्रम मिलता है, ठीक है। हमारा जो यूवी विजिबल spectroscopy है, ठीक है, वो ये सब आपने देख लिया कि उसमें क्या होता है, लेकिन जो ये मेज़र करता है, जो इंस्ट्रूमेंट है, उसको हम क्या बोलते हैं यूवी spectroscopy में, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। वो क्या करते हैं कि कितने अमाउंट में एब्जॉर्प्शन हुआ सैंपल थ्रू, ठीक है, अलग अलग वेवलेंथ पे, यूवी और विजिबल की वेवलेंथ की रेंज में अलग अलग रेंज पे जो सैंपल कितने अमाउंट में एब्जॉर्प्शन करता है वो रिकॉर्ड करता है हमारा स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, ठीक है। यहाँ पे आप दो टाइप के डिटर्मिनेशन कर सकते हो, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव, ठीक है। अगर हम एब्जॉर्प्शन वर्सेस वेवलेंथ का ग्राफ करके, ग्राफ प्लॉट करके मेजरमेंट करते, डिटर्मिनेशन करते हो तो उसे बोलेंगे हम qualitative, and absorbance versus concentration का ग्राफ प्लॉट करते हैं तो उसे बोलेंगे हम क्वांटिटेटिव डिटर्मिनेशन, ठीक है। अब हम बात करेंगे electronic transition के बारे में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये हमारा electronic transition का टॉपिक है। electronic transition मतलब क्या है, जैसे कि अभी हमने देखा, क्या देखा, यही कि ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जो इलेक्ट्रॉन हमारे ट्रैवल करते हैं उसे ही हम electronic transition बोलते हैं, अगर सिंपल लैंग्वेज में आपको बताऊँ तो, ठीक है। जब ये सैंपल मॉलिक्यूल या मैटर यूवी लाइट एब्जॉर्ब करता है तो वो कहा जाता है electronic transition स्टेट में। तो यहाँ पे जो electronic transition होंगे वो फोर टाइप्स के होंगे, ठीक है, pi to pi star, N to pi star, sigma to sigma star and N to sigma star, ये चारों अपने electronic transition के टाइप्स है। और यहाँ पे आपको ऑर्डर दिया गया है, ठीक है, एनर्जी का। तो हम वन बाय वन सारे ट्रांजिशन देखेंगे, ठीक है। तो पहला हमारा जो ट्रांजिशन है वो है हमारा sigma to sigma star transition. ये जो ट्रांजिशन है उसमें ये ट्रांजिशन होने के लिए लार्ज एनर्जी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होंगे वो सिग्मा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल से sigma star anti bonding molecular orbital में वो क्या करेंगे, एक्साइटेड होंगे, ठीक है। अभी मैं आपको एक फिगर में सब दिखाऊंगी तो आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे जो एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम होगा वो एग्जिबिट होगा 125 नैनोमीटर पे, ठीक है। और ये जो sigma to sigma star transition होगा वो किस कंपाउंड में होगा कि जिसके पास सिंगल बॉन्ड होंगे, लाइक अल्केन्स, हाइड्रोजन, ठीक है। यहाँ पे एग्जांपल आपको दी गई है कि मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ठीक है। तो ये हमारा हो गया sigma to sigma star transition, ठीक है। मैं आपको दिखाती हूँ, एक मिनट रुकिए। ये रहा, यहाँ पे देखिए, Sigma to sigma star transition मतलब यहाँ से इलेक्ट मॉलिक इलेक्ट्रॉन जो है वो एक्साइटेड होकर यहाँ पे पहुँचता है तो हम उसे बोलेंगे sigma to sigma star transition. ठीक है, ये सिंगल बॉन्ड जिस कंपाउंड में होंगे उनमें होगा ये ट्रांजिशन। ठीक है, जिसमें एग्जांपल आपको दिए गए हैं। नेक्स्ट है हमारा pi to pi transition, pi star transition. ठीक है, तो उसमें भी आपको यहाँ पे देखना है कि यहाँ से लेके यहाँ तक होगा इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन। ठीक है, वो वहाँ जाएँगे एक्साइटेड होके, तो उसे बोलेंगे हम pi to pi star transition. ठीक है, तो यहाँ पे आपको लेस एनर्जी चाहिए, किससे, इससे हमको सिग्मा तो सिग्मा स्टार से हमको यहाँ पे ये ट्रांजिशन होने के लिए लेजर एनर्जी चाहिए, कम एनर्जी चाहिए। ठीक है, और यहाँ पे एक्साइटेशन कैसे होगा वो तो आपको पता चल ही गया कि pi bonding molecular orbital orbit से पाई स्टार तक। ठीक है, यहाँ पे जिस कंपाउंड के पास मल्टीपल बॉन्ड होगा उसमें ये pi to pi star transition होगा, जिसके अल्कीन्स अल्काइंस, ठीक है, उसके एग्जाम्पल आपको यहाँ पे दी गए हैं। ठीक है, यहाँ देखिए आप इथी, इथाइन, बेंजीन, नेप्थेलिन, इन सब में। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा एन टू सिग्मा स्टार। ठीक है, तो एन टू सिग्मा स्टार कहाँ से आएगा, तो यहाँ से एन टू सिग्मा स्टार। ठीक है, एंड नॉन बॉन्डिंग से एंटी बॉन्डिंग तक। ठीक है, तो इस ट्रांजिशन को हम बोलेंगे N to sigma star transition. उसमें हमको लेस एनर्जी चाहिए किससे, सिग्मा और सिग्मा स्टार से, और मोर एनर्जी चाहिए पाई टू पाई स्टार से। सिग्मा और सिग्मा स्टार से हमको कम एनर्जी चाहिए और पाई टू पाई स्टार से ज़्यादा एनर्जी चाहिए, तब हमारा जाके N to sigma star transition होगा। ठीक है, तो एक्साइटेशन कैसे होगा यहाँ पे आपको पता चल ही चुका है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे एक गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे एन आएगा। ठीक है, गलती से मैंने यहाँ पाई लिख दिया, मैं नोट्स में करेक्शन करके दे दूंगी। यहाँ पे N bonding non bonding molecular orbital से कहाँ आएगा अपना सिग्मा से। ठीक है, एक करेक्शन कर लेना आप लोग। एब्जॉर्प्शन पीक जो मिलेगी वो 200 नैनो के नैनोमीटर के बिलो मिलेगी। ठीक है, ये जो ट्रांजिशन है वो किस में होगा, तो sigma bond as well as lone pair of electron जो जिस कंपाउंड के पास होगा उसमें होगा। ठीक है, एग्जाम्पल में देखिए तो वाटर एंड इथेनॉल। नेक्स्ट है हमारा एन टू पाई स्टार। ठीक है, तो इसमें एक्साइटेशन कहाँ होगा, एन से पाई तक, जिस मॉलिक्यूल का होगा उसको हम बोलेंगे एन टू पाई ट्रांजिशन। इसमें कम एनर्जी चाहिए किससे, तो सिग्मा और सिग्मा स्टार ट्रांजिशन से लेजर एनर्जी चाहिए। ठीक है, और उसमें कई एग्जाम्पल है हमारे कार्बोनाइल कंपाउंड। तो आपको ये फिगर भी ड्रॉ करना रहेगा। ठीक है, जब भी ये पूछा जाए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए यहाँ पे कि इसको क्या बोलते हैं और उस बाजू में लिखा भी हुआ है। ठीक है, अब हम बात करते हैं क्रोमोफोर के बारे में। ठीक है, तो क्रोमोफोर किसे बोलते हैं, तो जो भी अगर कोई कंपाउंड है, ठीक है, तो किसी भी कंपाउंड में कलर प्रोड्यूस करने के लिए जो किसी भी कंपाउंड का कलर है, ठीक है, तो उस कलर के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है उसे हम बोलेंगे क्रोमोफोर।
मान लो कि कोई भी हमारा कंपाउंड है उसमें कोई फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है, अगर बेंजीन है तो बेंजीन कलरलेस है, लेकिन जब हम उस पर NO2 group लगा देते हैं तो उसमें येलो कलर आ जाता है। तो यहाँ पे क्या हमें क्या क्या हमको पता चला कि कोई भी फंक्शनल ग्रुप कोई भी कंपाउंड में अगर कोई फंक्शनल ग्रुप कंपाउंड के कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है तो उसे हम बोलेंगे क्रोमोफोर, ठीक है। मैंने आपको एग्जांपल दिया कि बेंजीन, बेंजीन कलरलेस है, जब भी हम उसको NO2 group लगा देते हैं तो उसमें क्या आ जाता है, येलो कलर आ जाता है, ठीक है। तो ये हमारे क्रोमोफोर की डेफिनेशन है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि बेंजीन रहता है तो उसमें कोई कलर नहीं रहता, लेकिन हम NO2 group अगर लगा देते हैं तो ये येलो, पेल येलो कलर का कंपाउंड बन जाता है नाइट्रोबेंजीन, ठीक है। तो नाइट्रोबेंजीन में NO2 जो ग्रुप है, हम ये बोल सकते हैं कि नाइट्रोबेंजीन में NO2 जो ग्रुप है वो पेल येलो कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो क्रोमोफोर हम उसे बोलेंगे कि जो भी कंपाउंड में कोई फंक्शनल ग्रुप, ठीक है, उसके कलर के लिए, पूरे कलर, पूरे कंपाउंड के कलर के लिए अगर रिस्पॉन्सिबल है तो उसे हम बोलेंगे क्रोमोफोर, ठीक है। दूसरा अगर एनालिसिस की लैंग्वेज में देखें तो जब भी कोई molecule UV light absorb, chromophore जब यूवी लाइट एब्जॉर्ब करता है पर्टिकुलर वेवलेंथ पे तो वो कलर एमिट करता है, ठीक है, रिलीज करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि क्रोमोफोर के टाइप से इंडिपेंडेंट क्रोमोफोर और डिपेंडेंट क्रोमोफोर, उसमें एग्जांपल दिए गए जो आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। मैं आपको वो सारा नहीं समझाऊंगी, देखने से पता चल ही जाता है। उसके बाद बात करते हैं ऑक्सोक्रोम, ठीक है। तो किसी भी कंपाउंड में कलर तो है, लेकिन उस कलर की अगर इंटेंसिटी कोई बढ़ा रहा है तो उसे हम क्या बोलेंगे, ऑक्सोक्रोम बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ऑक्सोक्रोम बोलेंगे, ठीक है। तो किसी भी कंपाउंड में अगर कोई कलर तो है कंपाउंड में, लेकिन उस कंपाउंड में किसी भी कंपाउंड में अगर कोई कलर तो है कंपाउंड में, लेकिन किसी ग्रुप की वजह से उस कलर की इंटेंसिटी अगर बढ़ रही है तो उसे हम बोलेंगे ऑक्सोक्रोम, ठीक है। तो ये जो ऑक्सोक्रोम होते हैं वो क्या करते हैं, कलर की इंटेंसिटी को इंक्रीज करते हैं। Example O H group in paranitrophenol. देखो नाइट्रोबेंजीन में हमको पता है कि पेल येलो कलर है, हमने आगे क्रोमोफोर में देख लिया, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे हम पैरा पोजीशन पे अगर हम ओ एच ग्रुप लगा देते हैं, ठीक है, तो ये पेल येलो कलर से क्या कलर हो जाएगा, डार्क येलो कलर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हम क्या कह सकते हैं जी, ओ एच ग्रुप है वो क्या करता है, कलर की इंटेंसिटी को बढ़ाता है, पेल येलो से डार्क येलो करता है, मतलब उसे क्या बोलेंगे हम, ऑक्सोक्रोम बोलेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं बैथोक्रोमिक शिफ्ट और रेड शिफ्ट के बारे में, ठीक है। ये सारे टॉपिक आपके एनालिसिस में सिलेबस में ही है। तो बैथोक्रोमिक शिफ्ट और रेड शिफ्ट किसे बोलेंगे, अगर हमारा एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम शिफ्ट हो रहा है लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ तो हम उसे बोलेंगे बैथोक्रोमिक शिफ्ट या तो रेड शिफ्ट, ठीक है। उसके बाद हिप्सोक्रोमिक और ब्लू शिफ्ट, जिसे हम अभी देखेंगे, आपको शॉर्ट में एक ही दम समझ में आ जाएगा, ठीक है। मीटर के यहाँ पे देखिए, अगर हमारा absorption maximum long shorter wavelength की तरफ जा रहा है तो उसे हम बोलेंगे ब्लू शिफ्ट या तो हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट, ठीक है। अगर हमारा एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम की इंटेंसिटी इंक्रीज हो रही थी हम बोलेंगे हाइपरक्रोमिक, और डिक्रीज हो रही थी उसको बोलेंगे हाइपोक्रोमिक। यहाँ पे आप सब समझ जाएंगे। यहाँ देखिए, देखो ये हमारा एब्जॉर्प्शन वर्सेस अगर हमने ग्राफ ड्रॉ किया है, ठीक है। अगर हमारा एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम लॉन्गर वेवलेंथ मतलब इस साइड ट्रैवल कर रहा है, रॉन्ग एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम हमारा लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ जा रहा है तो उसे हम बोलेंगे रेड शिफ्ट, शॉर्टर वेवलेंथ की तरफ जा रहा है तो उसे बोलेंगे ब्लू शिफ्ट। अगर हमारे एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम मैक्सिमम की इंटेंसिटी बढ़ रही है तो उसे बोलेंगे हाइपरक्रोमिक, कम हो रही है तो उसे बोलेंगे हम हाइपोक्रोमिक इफेक्ट, ठीक है। यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है शॉर्ट में, ठीक है। तो आज हम इतने कवर टॉपिक इतने टॉपिक कवर करेंगे, ठीक है। नोट्स भी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी। Thank you.